हुआ था तो इंसान लगता था कि मतलब किस तरह से हम बच जाएं, मतलब एकदम समझिए कि मौत के नज़दीक लोगों ने ज़िंदगी देखी है और इस उम्र में आकर के और इस तरह से हरकत करना। सुबह के सारे काम हो गए हैं और पूजा पाठ करके आ गई हूँ अपने दिन की लंच थाली तैयार करने के लिए। लेकिन आप लोगों को पता है किचन में अभी काम चल रहा है और बच्चे काम कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पर क्योंकि मेरा स्पेस थोड़ा कम है जो कल के ब्लॉग में मैं दिखाई थी आप लोगों को, तो यहाँ पर टेबल पे ही मैं गैस चूल्हा रख दी हूँ और यहीं पे बना रही हूँ। थोड़ा सा दिक्कत तो हो रहा है लेकिन 2 दिन का और दिक्कत है, उसके बाद फिर मैं अच्छा से बनाऊँगी। इतने में मेरी छोटी बहन का वीडियो कॉल आता है और गाना बहुत अच्छा गाती है, वो वाला जो नूतन जी का गाना है वो गा रही है, बहुत ही मतलब सुरीला गाती है। तो चलिए थोड़ा सा वीडियो कॉलिंग में इससे बात करने के बाद फिर से मैं यहाँ पर दूध गर्म कर लेती हूँ। तो दिन में 3 से 4 बार उन लोगों को चाय भी देती हूँ क्योंकि ये लोग बहुत हार्ड वर्क भी करते हैं। और मतलब आप किसी भी चाहे घर के सदस्य हो, चाहे कोई गेस्ट हो, और चाहे आप किसी को भी अगर दिल से खाना खिलाते हैं ना तो वो जी भर के आशीर्वाद देते हैं। तो मेरा मतलब शुरू से रहा है, और मेरा मायके हो या ससुराल हो, लेकिन मेरे यहाँ अगर कोई भी आ जाए ना तो जो भी मतलब है ना तो दिल खोल करके मैं खिलाती हूँ। और ये चीज़ मेरे मतलब मायके ससुराल दोनों जगह है। तो यहाँ पर बच्चे जो है ना कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हैं और तब तक यहाँ पर उन लोगों के लिए मैं चाय चढ़ा दी हूँ, साथ साथ मैं भी चाय पीऊँगी और चावल का पानी चढ़ा है। और यहाँ पर सिंपल सा आज सब्जी और चावल बना रही हूँ क्योंकि बहुत सारा दिक्कत हो रहा है। ऐसे तो मैं टेरेस पे ही काम करवा रही हूँ क्योंकि घर में तो देखिए जगह नहीं है, और थोड़ा सा मैं गैरेज में काम करवा रही हूँ जितना भी टाइल्स वगैरह काटने का काम। तो मेरा बेटा गाड़ी लेकर के चला जाता है तो दिन में थोड़ा सा मतलब समय मिल जाता है, फिर शाम को आता है तो गाड़ी लगाने में दिक्कत होती है, तो बहुत मुश्किल से मतलब ये सब काम करवा रही हूँ। चाय और बिस्किट दे दूँगी। और ये लोग सुबह में रोटी खा करके आते हैं लेकिन अच्छा नहीं लगता है, दिन भर काम करते हैं, तो इन लोगों को मैं मतलब नाश्ता खाना जो भी रहता है मैं प्रॉपर करवाती हूँ। और आप लोगों का कमेंट्स आ रहे थे कि प्लास्टिक के ग्लास में चाय नहीं दे, तो मुझे ये भी अच्छा लगा कि आप लोगों का मतलब इस तरह का कोई भी कमेंट्स आता है ना जो जेन्युइन रहता है, तो मुझे मतलब ये भी बात रियलाइज़ हुआ कि नहीं प्लास्टिक के गिलास में नहीं देना चाहिए। तो देखिए आज स्टील का गिलास में मैं दे रही हूँ और साथ साथ ये लोग गैरेज में ना टाइल्स काट रहे हैं तो वहीं पर जाके चाय बिस्किट खा लेंगे। और साथ में देखिए अभी तो किचन पूरा टूटा हुआ है, लेकिन यहाँ पर मतलब जो भी पानी का काम किचन में ही कर रही हूँ और यहाँ पर मैं चावल डाल रही हूँ। लेकिन इन लोगों का भी खाना है ना तो चावल थोड़ा ज़्यादा ले ली हूँ तो एकदम पतीला भर गया है। और सब्जी सिंपल सा बना रही हूँ, आलू गोभी का ही सब्जी बनाऊँगी और साथ में चोखा रहेगा और सलाद और चटनी वगैरह मैं बना रही हूँ। तो आज पूरी रेसिपी मैं नहीं शेयर करूँगी क्योंकि मुझे कंस्ट्रक्शन का भी काम देखना है, वो लोग नाप रहे हैं किस तरह से काट रहे हैं, साथ साथ मतलब दोनों जगह मुझे देखना पड़ रहा है, तो प्रॉपर जो है ना कुकिंग का वीडियो शूट कर पाना दिक्कत होता है। तो यहाँ पर चलिए खाना फटाफट से मैं बना लेती हूँ और साथ में यहाँ पर प्याज काट रही हूँ सब्जी के लिए, लेकिन आज दाल नहीं बना रही हूँ तो थोड़ा ग्रेवी वाला सब्जी रहेगा, इसीलिए प्याज मैं ज़्यादा काट ली हूँ।
और फटाफट से मैं सब्जी बना लेती हूँ, आलू बॉयल करके रख ली हूँ। और देखिए ये चावल आज ज़्यादा डाल दी हूँ ना तो एकदम ऊपर तक आ गया है। तो ये लोग सब खाना खा रहे हैं, घर में भी मैं सबको खाना दे दी हूँ। साथ साथ देखिए ये लोग किचन में भी लगे हुए हैं। और यहाँ पर मैं किचन का पूरा सफाई करवा ली हूँ, दीमक का दवाई भी डलवा दी थी। और यहाँ पर देखिए कटिंग हो रहा है। और आज तो इतना गर्मी है और देख रहे हैं सूरज महाराज, 5 बज गया ना। और मैं दिखा रही थी क्योंकि आप लोग के साथ मैंने वीडियो शेयर की थी। बोलने से पहले मैं दिखा दूँ, इधर भी पूरा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। देखिए ये भी पूरा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। और ये जो है ना, एक तो देखिए उधर है छत, देखिए मैं दिखाती हूँ। और एक तो यह हमारा मतलब यहाँ पर छत है और इसके नीचे फ्लोर पे मतलब पूरा फोर्थ फ्लोर पे मैं रहती हूँ। तो एक एक फ्लोर में ना 3 फ्लैट है। तो यहाँ पर जितना गमला वगैरह देख रहे हैं ना, ये जितना गमला वगैरह है तो ये इसमें से 15-16 जो गमले हैं ना तो हमारे एक झाजी रहते हैं नीचे, तो उन्हीं का है। तो मैं मना नहीं करती हूँ, देखिए पेड़ पौधा रहता है ना तो सबके लिए है, तो उनके गमले में भी मैं ही सेवा करती हूँ। और मुझे लगा कि बहुत सारा गमला है तो चलो भाई इधर वाला जो है ना छत पे मैं रख देती हूँ, मैं पूरा एरिया दिखाती हूँ, तो छत पे रख देती हूँ। तो ये क्या किए बंगाली दादा कि मतलब सारा गमला उठा उठा के फेंकने लगे। और देखिए मतलब 2 पार्ट में ये हमारा छत है और करीब 16 फ्लैट होगा, 16 फ्लैट होगा। तो यहाँ पर जो छत रहता है ना, तो ठीक है चलो गमले नहीं रखती हूँ, आपका उधर रखूँगी तो छत ख़राब हो जाएगा। लेकिन इधर का एरिया में सारा गमला है, सबका गमला, मेरा ही नहीं है, उनका भी पूरा 15 गमला है। लेकिन ये जो मैं दिखाती हूँ फ्रंट कैमरा से, देखिएगा एरिया, आप लोग बताइएगा। और मिस्टर वर्मा बहुत लड़ाई झगड़ा से दूर रहते हैं और बोलते हैं कि छोड़ो क्या करना है। लेकिन देखिए छत का भी सफाई मैं ही करवाती हूँ क्योंकि ज़्यादा एक्टिविटी छत पे मेरा ही रहता है, बरी तीसी और ये सब पाड़ना से लेकर के। और मुझे लगता है ना कि जो आता है हमारा स्वीपर, तो मतलब अलग से मैं पैसा दे करके एकदम नीट एंड क्लीन करती हूँ। 2 साल हुआ मतलब मुझे यहाँ आए हुए, और उस समय पूरा छत इतना ज़्यादा गंदा, कभी कभी डॉगी भी चढ़ जाता था, डॉगी गंदा करता था। और जब से मैं आई हूँ सब सफाई करवाती हूँ, अलग से पैसा देती हूँ। मुझे अच्छा लगता है कि चलो छत साफ़ सुथरा रहे, सब लोग मतलब अपना विंटर के समय में भी सब लोग छत पे बैठे उठे। लेकिन मैं तो पहली बार सुनी हूँ कि छत का एरिया भी जो होता है ना मतलब उन्हीं का हो जाता है, क्योंकि देखिए यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं तो, लेकिन कभी भी इस तरह का विवाद नहीं हुआ है। और मैं फ्रंट कैमरा से दिखाती हूँ, देखिए ये जो है ना हमारे सबसे नीचे वाले जो हैं, तो यहाँ पर एसी का जो है ना यहाँ पर लगाए हुए हैं, बाहर का जो मशीन होता है यहीं पर लगा दिए हैं। लेकिन ये जब चलता है तो हमारा भी छत काफ़ी गर्म हो जाता है। लेकिन कोई नहीं, देखिए छत जो है ना वो पूरा मतलब अपना पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं होता है। लेकिन बहुत गुस्सा आता है और मिस्टर वर्मा बोलते हैं काहे के लिए बोलती हो छोड़ दो। लेकिन कभी कभी देखिए सबका काम रहता है, शादी ब्याह हुआ, कोई ओकेजन हुआ, तो ये छत जो है ना तो छत में ही लोग मतलब अपना सारा काम करते हैं। तो मैं दिखाती हूँ फ्रंट कैमरा से।
देखिए यहाँ पर बाथरूम है, ये बाथरूम है, मैं यहाँ पे काम करवा रही हूँ। ये जो पूरा एरिया है ना, देखिए ये छत का जो है ना, ये बोलते हैं कि मेरा पूरा है। देखिए ये जो छत का है ना, और यहाँ से मतलब मेरा नीचे मतलब फ्लैट है, तो यहाँ से मैं दिखाती हूँ, मेरा जो है ना मैं दिखाती हूँ, ये जो मतलब कुछ गमले जो है ना, बस कुछ गमले, मतलब मुझे लगता है कि 8 गमले मेरे होंगे, और नीचे एक झाजी हमारे रहते हैं, उनका पूरा गमला है, तो मैं ही सेवा करती हूँ। कुछ कुछ गमले मेरे हैं, जैसे ये सब छोटा छोटा, ये सारा उनका ही है, सारा उनका ही है। और इसके नीचे मेरा छत भी है, तो अगर मैं भी अगर बोलूँ कि छत आपका है रखें, मेरा छत ये हो जाएगा, लेकिन नहीं, ये छत जो है ना ये सारा सभी का प्रॉपर्टी है। और यहाँ पर देखिए, और देखिए ये जो सामान है ना, देखिए यहाँ से उठा उठा करके, ये जो है यहाँ से उठा उठा करके सारा उधर फेंक दिए थे। फिर मैं लेके आई हूँ यहाँ पर, क्योंकि धूप लगेगा तो इसका भी कटिंग करवाना है। और बच्चे मतलब यहाँ पर है, देखिए इस एरिया में रखी हूँ, काम करवाना बहुत मुश्किल हुआ है। और यहाँ पर देखिए लैट्रिन का स्पेस में मैं काम करवा रही हूँ, देखिए इस तरह से, और कोई नहीं तंग करता है। ये जो बंगाली है ना, ये रिटायर पर्सन आदमी है, और इस एज में मतलब इतना परेशान करना, मतलब आज से ही नहीं, कभी मैं हैंगर रखती हूँ यहाँ कपड़ा पसारने के लिए, वो भी उठा उठा करके उधर जाके फेंक देते हैं। तो मेरा जो फ्लैट है ना, यहाँ 3-3 रूम का है, लेकिन मतलब बीच का जो है ना वो 2-2 रूम का फ्लैट है। तो सब लोगों को क्या है ना कि बहुत लोग रिटायर पर्सन भी है तो अपने बच्चे के पास भी जाके रहते हैं, तो उतना लोग चढ़ता भी नहीं है। और कुछ लोग हैं तो बहुत अच्छे हैं, कभी कभी जब विंटर होता है तो सब लोग छत पे आके बैठते हैं। लेकिन ये जो बंगाली दादा पता नहीं कहाँ से आए हैं और इतना ज़्यादा परेशान करना। और मेरे बच्चा भी बोलता है कि मम्मी छोड़ दो, क्या बोलोगी, लेकिन देखिए इस तरह का काम करवाना, बाथरूम के पास मैं काम करवा रही हूँ, नहीं तो सारा उठा उठा करके ले जाके फेंक देते हैं, तो मैं क्या बोलूँ। लड़ाई झगड़ा मुझे भी अच्छा नहीं लगता है। और मैं बता दूँ कि जैसे मेरी सास का घर है ना, तो अब तो सास ससुर नहीं है, काफ़ी बड़ा मकान बनाया हुआ है, तो मेरी गोतनी पूरा कैप्चर की हुई है, वहाँ पे जाके किराया लगाई। यहाँ तक कि जो मेरा मतलब दहेज में जितना भी बर्तन मम्मी दी थी, कांसा का उस समय चलता था, कांसा का मतलब मेरी दादी माँ का समय का कांसा का 2 बोरा बर्तन दी थी। और आज मेरी मतलब जेठानी बोलती है कि नहीं सब चोर चोरी करके ले गया, लेकिन आज तक मैं सास का घर में ना जाती हूँ, ना कभी किराया पूछती हूँ, और ना मैं हिस्सा, और मैं मतलब मेरे घर में भी ना मिस्टर वर्मा कभी जाते हैं, कभी नहीं। मतलब दोनों भाई जो है ना, ये लोग अपना अपना जो मतलब जो भी हिस्सा रहा सब लोग बांटे, लेकिन मिस्टर वर्मा का ये सब आदत नहीं रहा है। ना मैं कभी अपने पापा को देखी, ना अपने भाई को मैं देखी। भाई का भी इतना ज़्यादा हम लोगों का गया में बहुत सारा प्रॉपर्टी है, हिस्सा मिला है, लेकिन कभी मेरे पापा भी नहीं देखने गए। तो वो जो खून है ना मेरा ब्लड में, ये सब नहीं है कि ये मेरा है तुम्हारा है। लेकिन जब अगर पड़ोस के जिस तरह से मिल जाते हैं ना, तो जीना मुश्किल हो जाता है, टेंशन हो जाता है। तो यही मैं अपडेट देना चाह रही थी कि देखिए आप लोग एरिया देखें ना, तो आप लोग बताइए इस तरह से कहीं होना चाहिए। 4 दिन का ज़िंदगी है, जब कोरोना और पेड़ पौधा जो क्या होता है ना कि मतलब ये भी बच्चे के रूप में है, और इसको मतलब पेड़ पौधा भी मेरा उठा उठा करके फेंकने लगे थे। और एक चीज़ और मैं दिखाती हूँ, ये भी आप लोग <laughs> बताइएगा।
ये जो यहाँ पर देख रहे हैं ना, यहाँ पर एक कॉर्नर में गमला रखी हूँ और यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा घिउरा का लत्ती चढ़ा है और ये घिउरा का लत्ती भी तोड़ तोड़ के आधा कर दिए हैं, उसको भी समेट समेट करके किनारे कर रहे हैं। जब आते हैं उनका यही काम है। यहाँ तक कि जो मतलब इनका दो बेटा है उनका भी परवरिश ऐसा है कि मतलब वो लोग भी आ कर के और कभी बोतल में पानी पी के, कभी कुछ करके, वहाँ तुलसी जी का पेड़ भी रखी हूँ, जा जा करके वहाँ फेंकता है। तो मतलब देखिए कभी इस तरह के इन्वायरमेंट में नहीं रही हूँ, मेरा तुम्हारा वाला कॉन्सेप्ट कभी रहा ही नहीं है, तो मतलब क्या बोलूँ। और ये देखिए आज मेरे साथ कर रहे हैं, लेकिन इन जो बच्चा है ना वही सीखेगा। कल को जो बच्चा है अपना जब ज़िंदगी में मतलब गृहस्थ जीवन में होगा तो मेरा तुम्हारा होगा और तब पता चलेगा कि लोगों के साथ इस तरह से करने से क्या होता है। तो कोई नहीं। और देखिए यहाँ पर काम हो रहा है, 2 दिन का और काम बचा हुआ है। देखिए ये 2 दिन का और काम है। तो बस थक जाती हूँ क्योंकि सुबह से सबका खाना पीना और मतलब सारा कुछ करना। और ये मतलब इसका भी एक अपडेट दूंगी कि मुझे बहुत खुशी है कि बहुत ढंग से मैं किचन बना रही हूँ और कैसे बना रही हूँ, तो इसका भी मैं जल्द अपडेट लेकर के आऊँगी। हमने ये भी लिखा है कि मैं मतलब हम लोगों के गमले में ला ला करके पेड़ रोप देते हैं और बोलते हैं कि मेरा है, तो क्या बोलेंगे। आजकल मेंटेलिटी इतना सबका ख़राब हो गया है ना, इसके लिए जज कर पाना मुश्किल है। तो चलिए मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।